हेलो दोस्तों, सभी भाइयों को जय हिंद। दोस्तों, आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSB tradesman और DRIVER के बारे में। तो दोस्तों, इसका फिजिकल जो है कंडक्ट करवा लिया गया है, सभी कैंडिडेट को पता है जो जो इस भर्ती में इंक्लूड था। तो दोस्तों, अभी जो है आपका रिटन एग्जाम होने वाला है, उसके बारे में मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दोस्तों देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो दोस्तों, सबसे पहले अपन इसमें बात करेंगे syllabus इसमें क्या रहने वाला है और रिटन एग्जाम की डेट क्या रहने वाली है। दोस्तों, जहाँ तक मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है दोस्तों, वो मैं आपके पास शेयर कर रहा हूँ दोस्तों। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं syllabus के बारे में। तो दोस्तों, एक बात और मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, 2020 के अंदर दोस्तों ये रिक्रूटमेंट आई थी और अभी 2023 हो रखा है दोस्तों। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं जो है भर्ती बहुत लेट चली दोस्तों, बट दोस्तों अभी जो है ये भर्ती बहुत फास्ट होने वाली है। लगभग दोस्तों जो सुनने में आ रहा है दोस्तों, लगभग दिसंबर तक जो है इस भर्ती को कंप्लीट दोस्तों करवा लिया जाएगा। अभी दोस्तों जो रिक्रूटमेंट की प्रोसेस है वो बहुत फास्ट चलने वाली है, क्योंकि दोस्तों अगले साल जो है इलेक्शन होने वाले हैं दोस्तों, उससे पहले इनको ज्वाइनिंग देना ज़रूरी है। तो चलो दोस्तों, सबसे पहले अपन बात करते हैं syllabus के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले अपन इसमें बात कर लेते हैं syllabus के बारे में। तो दोस्तों, आपको syllabus के बारे में भी पता होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप रिटन एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों, इसमें विशेष के दे नहीं रखा है दोस्तों इसे नोटिफिकेशन के अंदर कि कौन सा सब्जेक्ट जो है कितने मार्क्स का आएगा। तो दोस्तों, मैं आपको पिछली भर्ती के अकॉर्डिंग ही बता रहा हूँ दोस्तों। ये भर्ती जो है 2017 में आई थी इससे पहले। तो दोस्तों, इसमें जो सबसे पहले आपका रहने वाला है 25 मार्क्स का जीके जनरल नॉलेज रहने वाला है दोस्तों, जिसके अंदर आपके जीके से रिलेटेड और जनरल साइंस और करंट अफेयर का जो है आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों 25 मार्क्स का आपका रहने वाला है मैथमेटिक्स। दोस्तों, ये जो मैथमेटिक्स आएगा ये टेंथ स्टैंडर्ड का आएगा, यानी दसवीं का लेवल ही दोस्तों इसमें आने वाला है। उसके बाद दोस्तों जो है 25 मार्क्स का आपका रीजनिंग रहने वाली है और 25 मार्क्स का हिंदी या इंग्लिश दोनों में से जो है आप एक चूज कर सकते हैं। दोस्तों, ये तो रहा आपका syllabus. और दोस्तों जो आ, आपको इसमें दो घंटे का जो है आपको टाइम मिलेगा। और साथ ही दोस्तों इसमें मैं आपको बता बता देता हूँ मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स क्या रहने वाला है। दोस्तों, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है इसमें 50% फॉर जनरल, EWS, OBC और एक्स सर्विसमैन के लिए, और 45% जो रहने वाला है एसटी और एससी के लिए।
तो दोस्तों इसमें जो रिजल्ट आपका बनेगा वो दोस्तों जो है कैटेगरी वाइज वैकेंसी का 20 गुना कैंडिडेट का जो है रिजल्ट दिया जाएगा। डॉक्यूमेंटेशन और स्किल टेस्ट के लिए 20 गुना कैंडिडेट को वैकेंसी और कैटेगरी वाइज 20 गुना कैंडिडेट को जो है रिटन एग्जाम में क्वालिफाई किया जाएगा। स्किल टेस्ट के लिए दोस्तों जो है बुलाया जाएगा। उसके बाद दोस्तों अपन बात करते हैं इसकी एग्ज़ाम डेट के बारे में। तो दोस्तों मई में इसका एग्ज़ाम होने की संभावना बहुत कम है दोस्तों, क्योंकि साथ ही दोस्तों इसमें एक रिक्रूटमेंट और चली हुई है कांस्टेबल जीडी की, स्पोर्ट्स पर्सन की दोस्तों जो है इसमें ट्रायल वगैरह चली हुई है दोस्तों, ट्रायल और डॉक्यूमेंटेशन वगैरह उनका चला हुआ है। तो दोस्तों मई के अंदर ये होने वाला है। और साथ ही दोस्तों एसी असिस्टेंट कमांडेंट की एलडीसीई की दोस्तों इसमें रिक्रूटमेंट चली हुई है, एक उसका पर्सनल इंटरव्यू और डॉक्यूमेंटेशन दोस्तों उसका चला हुआ है। इसीलिए दोस्तों कहीं ना कहीं थोड़ी सी डिले हो रही है भर्ती। तो दोस्तों इसका जो अभी टेंटेटिव डेट जो आपके सामने निकल के आ रही है दोस्तों, जहां तक मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है दोस्तों, वो जून की है। यानी दोस्तों जून के अंदर जो टेंटेटिव डेट जो निकल के आ रही है दोस्तों, जून के अंदर आपका एग्ज़ाम जो है लगभग होने की संभावना है। दोस्तों जून के अंदर कभी भी जो है आपका रिटन एग्ज़ाम हो सकता है। ये भी दोस्तों आपको पता है कि जो पैरामिलिट्री फोर्स जो है लगभग दोस्तों संडे को एग्ज़ाम करवाती हैं। तो दोस्तों पहला संडे जो है लगभग 10 तारीख का है। तो दोस्तों इससे, इसके बाद ही दोस्तों जो है आपका रिटन एग्ज़ाम होने की संभावना है पूरी पूरी। तो दोस्तों आपको भी पता है कि रिटन एग्ज़ाम का जो एडमिट कार्ड जो है दोस्तों वो लगभग 10 से 5 दिन पहले आपको बताया जाएगा। इसलिए दोस्तों आप एडमिट कार्ड की टेंशन ना लें, क्योंकि दोस्तों ऐसा ही फिजिकल के अंदर भी ऐसा ही हुआ था, 5 से 10 दिन पहले ही आपको जो है एडमिट कार्ड दिया गया था। तो दोस्तों मेरा तो यही कहना है, अगर आपको दोस्तों इस रिक्रूटमेंट के अंदर जॉब लेना है या आपको वर्दी पाना है तो दोस्तों अभी से जो है आप प्रिपरेशन में लग जाइए। एक मंथ का ही टाइम आपके पास बचा हुआ है दोस्तों। और दोस्तों वैकेंसी भी इसमें बहुत ही अच्छी वैकेंसी है दोस्तों। अदर रिक्रूटमेंट के बजाय दोस्तों इसमें जो दोस्तों भर्ती होने वाली है ये, ये दोस्तों सेंट्रल लेवल पे भर्ती होती है दोस्तों। नहीं तो अदर जो दोस्तों बीएसएफ की होती है, सीआरपीएफ की और एक सीआईएसएफ की, दोस्तों इनकी रिक्रूटमेंट जो होती है वो स्टेट वाइज वैकेंसी दोस्तों उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती है, बांट दी जाती है दोस्तों अलग अलग स्टेट की उतनी इतनी वैकेंसी। दोस्तों इसमें ये सबसे अच्छा बेनिफिट ये है कि ये सेंट्रल लेवल की भर्ती है दोस्तों, इसमें हर स्टेट की अलग अलग वैकेंसी नहीं है, all over, all over India की दोस्तों इसमें मेरिट जाने वाली है, इसलिए भी आपको दोस्तों इसमें बेनिफिट मिलने वाला है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, मिलते हैं अगले वीडियो में।